Hello friends, I am Rohit Sharma. Welcome to our YouTube channel JIFSA educational training. Friends, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं Unsafe Condition के बारे में कि Unsafe Condition होता क्या है। तो फ्रेंड्स, एक सरल डिफिनेशन के माध्यम से हम लोग समझेंगे कि Unsafe Condition होता क्या है। चलिए, any condition of situation which increase the risk and danger of accident is called unsafe condition. Friends, यानी कि Unsafe Condition एक ऐसा कंडीशन है, एक ऐसा सिचुएशन है जिसमें बायोलॉजिकल, फिजिकल, मैकेनिकल या इन्वायरमेंटल कंडीशन या वो सिचुएशन हो सकता है जिसके वजह से एक्सीडेंट में होने वाले जो भी रिस्क हो, जो भी रिस्क बढ़ सकता है, उसे हम लोग Unsafe Condition कहते हैं। फ्रेंड्स, अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं जो हमारे वर्क प्लेस पे अवेलेबल होते हैं, लेकिन उस कंडीशन में हम लोग अगर काम करते हैं तो वो हमारे लिए Unsafe Condition हो जाता है। तो पहला एग्जाम्पल क्या है, बैड हाउसकीपिंग। फ्रेंड्स, आप लोग जानते होंगे कि हमारे साइट पे हाउसकीपिंग का बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन उसी साइट पे अगर हमारा हाउसकीपिंग बैड होगा, पुअर होगा, तो वो हम लोग Unsafe Condition में काउंट करते हैं, क्योंकि उस बैड हाउसकीपिंग की वजह से हमें एक्सीडेंट होने के चांसेस हो जाते हैं, रिस्क बढ़ जाते हैं, एक्सीडेंट होने के रिस्क बढ़ जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, हम अब अब लोग दूसरा हम लोग क्या देखते हैं, दूसरी एग्जांपल्स की ओर देखते हैं, तो है डिफेक्टिव tools. फ्रेंड्स, हम लोग ऐसे tools के माध्यम से किसी भी मशीनरी को यूज़ करते हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, जैसे हम लोग लिफ्टिंग मटेरियल करते हैं, उस समय हम लोग सिलिकॉन वेब या वेब सीलिंग बेल्ट का यूज़ करते हैं, जो कभी डिफेक्टेड होता है लेकिन फिर भी हम उसको यूज़ करते हैं, वो हमारे लिए Unsafe Condition है। फ्रेंड्स, थर्ड आता है इनसफिशियंट लाइटिंग। ऐसे जगह पे हम लोग काम करते हैं जहाँ लाइट की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है, लेकिन हमें, हम वहाँ पे लाइट की इफ़िशियंसी से काम करते हैं, जहाँ लाइट कम होता है उसके वजह से काम करते हैं, वो भी हमारे Unsafe Condition में आता है। Cutting electricity electric wire. Friends, जहाँ हमारे वेल्डिंग वर्क्स होते हैं, ग्राइंडिंग वर्क्स होते हैं, उसका जो वायर होता है वो कहीं-कहीं से कट जाता है, हल्का सा कट, कट आ जाता है, जिसके वजह से इलेक्ट्रिक शॉक लगने का चांसेस बढ़ जाते हैं, तो वो भी हमारे लिए एक Unsafe Condition है। नेक्स्ट हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं फ्रेंड्स, तो इम्प्रॉपर वेंटिलेशन। हम ऐसे जगह काम करते हैं जहां वेंटिलेशन प्रॉपर वे में नहीं होता है, फ्रेश एयर हमें नहीं मिलता है, गर्मी अत्यधिक होता है, वो भी हमारे लिए एक Unsafe Condition में आता है। लेक ऑफ Training, हम किसी भी काम को अगर करते हैं और उसका प्रॉपर वे में Training नहीं देते हैं अपने वर्कर्स को, तो वो भी हमारे लिए एक Unsafe Condition होता है, जिसके वजह से एक्सीडेंट होने के चांस बढ़ जाते हैं। अनगार्डेड मैन हॉल, हम लोग अपने वर्क प्लेस पे जहाँ भी हम लोग काम करते हैं वहाँ एक्सकावेशन कर देते हैं, एक होल कर देते हैं, एक गड्ढा खोद देते हैं और उसको हम लोग बैरिकेड नहीं करते हैं, उसका कोई इंडिकेशन नहीं देते हैं, वो भी हमारे लिए एक Unsafe Condition है। फ्रेंड्स, आई होप आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप लोग कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.